नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड विधानसभा का मानसून सत्र विपक्ष के हो हंगामे के बीच सोमवार 11 बजे तक के लिए स्थगित। झारखंड विधानसभा के मानसून सत्र की शुरुआत होते ही विपक्ष का सदन में हो हंगामा शुरू हुआ। सत्र के पहले ही दिन शुक्रवार को बाबूलाल मरांडी को विपक्ष का नेता नहीं मानने पर सदन में जमकर हंगामा हुआ। वहीं शोक संदेश में बाबूलाल मरांडी को पढ़ने का मौका नहीं देने पर विपक्ष का हंगामा रहा। इसके बाद स्पीकर ने सदन की कार्यवाही सोमवार की सुबह ग्यारह बजे तक के लिए स्थगित कर दिया। बता दें, तीन सितंबर को शुरू हुई मानसून सत्र के पहले दिन शोक प्रस्ताव पढ़े जाने के दौरान विपक्ष ने काफी हो हंगामा किया। विपक्ष का आरोप है कि भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी को सदन में शोक प्रस्ताव पढ़ने के लिए नहीं दिया गया। दो सप्ताह में नवोदय विद्यालय के बारहवीं के छात्रों का संशोधित परिणाम जारी करे CBSE high court. Jharkhand high court के जस्टिस राजेश शंकर की अदालत में नवोदय विद्यालय के छात्रों के बारहवीं के परिणाम में गड़बड़ी को लेकर दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के बाद अदालत ने छात्रों को स्कूल के प्राचार्य के यहाँ आवेदन देने को कहा है। प्राचार्य दो सप्ताह में इन छात्रों के परिणाम की जांच करेंगे। अगर अंक में गड़बड़ी हुई तो सुधार कर सीबीएसई को इसकी जानकारी देंगे। इसके दो सप्ताह में सीबीएसई संशोधित परिणाम जारी करेगा। उक्त आदेश देते हुए अदालत ने याचिका को निष्पादित कर दिया। आरपीएन सिंह ने अधिकारियों को चेताया। झारखंड में शुक्रवार को प्रदेश कांग्रेस प्रभारी आरपीएन सिंह ने राज्य के अधिकारियों को चेताया है। उन्होंने कहा है कि कांग्रेस कार्यकर्ता ऑफिस में पहुंचे तो उनकी सुनी जाए। उन्होंने संगठन को यह निर्देश दिया है कि अगर कार्यकर्ता की नहीं सुनी जा रही है तो पूरा संगठन उस दफ्तर में पहुंचे। उन्होंने कहा कि जरूरत होगी तो मैं भी पहुंचूंगा। विधायक दल की बैठक के बाद प्रदेश कांग्रेस प्रभारी ने की घोषणा। बता दें, बिजली व्यवस्था में सुधार को लेकर होगा प्रयास। जन वितरण प्रणाली में हो रही गड़बड़ी को सूचना दे। राज्य खाद्य सुरक्षा योजना एवं प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना अंतर्गत रांची जिला में राशन कार्डधारियों को जन वितरण प्रणाली के माध्यम से खाद्यान्न उपलब्ध कराया जा रहा है। बता दें, खाद्यान्न आपूर्ति विभाग ने लोगों से अपील की है कि जन वितरण प्रणाली दुकानों में खाद्यान्न उठाव में किसी तरह की गड़बड़ी या धोखाधड़ी हो रही हो तो इसकी सूचना दी जा सकती है। कोई भी व्यक्ति लिखित शिकायत जिला आपूर्ति कार्यालय में कर सकता है। जांच के बाद शिकायत सही पाए जाने पर संबंधित डीलर या अन्य पर उचित कार्रवाई की जाएगी। आपको बता दें, पीएचएच अंत्योदय कार्डधारियों को कोविड नाइन्टीन महामारी काल में प्रत्येक माह प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना अंतर्गत प्रति कार्ड पाँच किलोग्राम खाद्यान्न निःशुल्क दिया जा रहा है। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना अंतर्गत मुफ्त राशन मई 2021 से नवंबर 2021 तक दिया जाएगा।
विधायकों की खरीद फरोख्त मामले में बोले इरफान, मैं पहले भी निर्दोष था, अभी निर्दोष हूं। झारखंड में सरकार गिराने की साजिश रचने के आरोप में घिरे कांग्रेस विधायक इरफान अंसारी ने शुक्रवार को बड़ा बयान दिया। उन्होंने कहा कि मैं पहले भी निर्दोष था, अब भी निर्दोष हूं। मुझे बदनाम करने की साजिश रची गई थी। झारखंड विधानसभा के मानसून सत्र में शामिल होने के बाद बाहर निकलने के दौरान पत्रकारों की ओर से विधायकों की खरीद फरोख्त कर सरकार गिराने के मामले में पूछे गए सवाल का जवाब देते हुए उन्होंने बताया। जामताड़ा विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी ने कहा कि अब तक जो जांच हुई इसमें क्या निकला यह सबके सामने है। कोरोना मरीज के भर्ती होते ही पता चल जाएगा संक्रमण की गंभीरता। रिम्स। कोरोना काल में झारखंड में अब तक पाँच हज़ार से अधिक संक्रमितों की मौत हो चुकी है। इसमें से करीब पैंसठ फीसदी से अधिक मौत दूसरी लहर में हुई। इस दौरान सबसे अधिक मौत का कारण ऑक्सीजन लेवल का कम होने को देखा गया। बता दें, कोरोना की संभावित तीसरी लहर के दौरान अब मौत के आंकड़े को कम करने की तैयारी है। रांची स्थित रिम्स के साथ arms force medical college Pune ने एक नया शोध किया है, जिसमें कोरोना के गंभीर मरीजों के संक्रमण की स्थिति का अंदाजा लगाया जा सकेगा। गंभीर मरीजों को अस्पताल लाते ही पता लग जाएगा कि उस मरीज को वेंटिलेटर सपोर्ट में भेजा जाए या हाई फ्लो ऑक्सीजन में रखा जाए। सुप्रीम कोर्ट ने झारखंड डीजीपी नीरज सिन्हा को जारी किया नोटिस। सुप्रीम कोर्ट में झारखंड के डीजीपी की नियुक्ति के मामले में दाखिल अवमानना याचिका पर सुनवाई की। सुनवाई के दौरान चीफ जस्टिस एनवी रमन की अध्यक्षता वाली पीठ ने इस मामले में झारखंड के डीजीपी नीरज सिन्हा को नोटिस जारी किया। सुनवाई के दौरान अदालत ने झारखंड सरकार की ओर से डीजीपी की नियुक्ति किए जाने पर कड़ी नाराजगी जताई। इस मामले में अब दो सप्ताह बाद सुनवाई होगी। सुनवाई के दौरान प्रार्थी की ओर से वरीय अधिवक्ता मुकुल रोहतगी ने कहा कि झारखंड सरकार ने डीजीपी की नियुक्ति में सुप्रीम कोर्ट के आदेशों का उल्लंघन किया है। शराब के शौकीन लोगों के लिए अच्छी खबर है। अब शराब दुकानों पर निर्धारित मूल्य से अधिक कीमत नहीं चुकानी होगी। झारखंड में अधिकतम खुदरा मूल्य से ज़्यादा मूल्य पर शराब की बिक्री की शिकायत के बाद उत्पाद मुख्यालय ने एक सख्त निर्देश जारी किया है। उत्पाद मुख्यालय ने आयुक्त उत्पाद अमित कुमार ने बुधवार को सभी सहायक आयुक्त उत्पाद व सभी अधीक्षक उत्पाद को जारी निर्देश में यह अनिवार्य कर दिया है कि शराब की सभी खुदरा दुकानों में अब डिस्प्ले बोर्ड लगेगा, जिसमें एमआरपी का भी डिस्प्ले करना होगा। धनबाद जिला प्रशासन ने निजी स्कूलों की मनमानी पर अंकुश लगाने की पूरी तैयारी कर ली है। इसे लेकर जिले के उपायुक्त संदीप सिंह ने सभी निजी स्कूलों के प्रबंधन को सरकार द्वारा जारी कोविड नाइन्टीन गाइडलाइन के निर्देशों का पालन करने के लिए चेताया है। साथ ही जिला प्रशासन के रुख को स्पष्ट करते हुए कहा कि ऐसा नहीं करने वाले स्कूल प्रबंधकों पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। झारखंड में ग्यारह नए केस मिले हैं, जो रांची से चार, पूर्वी सिंहभूम दो, धनबाद एक, देवघर एक, खूंटी एक, गढ़वा एक, लोहरदगा से एक मिले हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या एक सौ इकतालीस है। भारत में बयालीस हज़ार तीन सौ छियालीस नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तीन लाख निन्यानवे हज़ार चार सौ अंठानवे है।
गिरिडीह में तीसरी लहर से बचाव को लेकर तैयारियाँ। गिरिडीह में कोरोना की संभावित तीसरी लहर से जिलेवासियों की सुरक्षा को लेकर आवश्यक तैयारियाँ पूरी की जाए ताकि किसी को भी जरूरत पड़ने पर आवश्यक चिकित्सीय सुविधा की कमी न झेलनी पड़े। यह निर्देश उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा ने शुक्रवार को डीसी कार्यालय के सभा कक्ष में जिला स्वास्थ्य टास्क फोर्स की बैठक में दिया है। जल सहिया ने किया विधायक आवास घेराव। पाँच सूत्री मांग को लेकर शुक्रवार को झारखंड राज्य जल सहिया संघ ने विधायक आवास का घेराव और प्रदर्शन किया। जल सहिया ने अपनी मांगों को लेकर आवाज बुलंद की। जल सहिया शहनाज खातून ने कहा कि जल सहिया को मात्र एक हजार रुपये मानदेय मिल रहा है, यह काफ़ी कम है। यह अभी पिछले एक साल से भुगतान नहीं किया गया है, इससे जल सहिया आर्थिक संकट से गुजर रही है। उन्होंने कहा कि विधानसभा चुनाव के पूर्व हेमंत सोरेन ने सरकार बनने पर जल सहिया के मानदेय बढ़ाने का वादा किया था। जब तक जल सहिया की मांगें पूरी नहीं होगी तब तक जल सहिया संघ आंदोलन करने को मजबूर होगा। सीएनटी एक्ट से थाना की वैधता समाप्त हो आदिवासी संगठन। झारखंड के आदिवासियों का ज्वलंत मुद्दा सीएनटी एक्ट से थाना की वैधता को समाप्त करने के लिए सामाजिक संगठन लगातार दबाव बना रहे हैं। यह दबाव सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों पर बनाया जा रहा है। साथ ही आदिवासी महिला द्वारा गैर आदिवासी पुरुष से विवाह करने पर उस महिला को एसटी लाभ से वंचित करने और आदिवासियों के जाति प्रमाण पत्र बनाने को सरल बनाने जैसे मुद्दों को आदिवासी संगठन गोलबंद हो गए हैं। मुख्यमंत्री से बिशुनपुर के फूचाराम ने की मुलाकात। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से विधानसभा स्थित मुख्यमंत्री कक्ष में शुक्रवार को गुमला के बिशुनपुर निवासी फूचाराम ने मुलाकात की। उन्होंने मुख्यमंत्री के प्रति आभार व्यक्त करते हुए कहा कि प्रवासी श्रमिकों के प्रति उनकी संवेदनशीलता की वजह से ही वे 35 वर्ष बाद घर लौट सके। इससे पूर्व तक वे नॉर्थ और मिडिल अंडमान द्वीप समूह में बंधुआ मजदूर के रूप में काम कर रहे थे। एनएचएम रांची में 160 पदों पर जल्द होगी नियुक्ति। रांची जिला में एनएचएम के तहत 160 विभिन्न पदों पर नियुक्ति की जाएगी। कुल रिक्त पदों में 50 फीसदी पद सामान्य वर्ग के लिए और 50 फीसदी आरक्षित वर्ग के लिए रहेंगे। बता दें, एनएचएम द्वारा संचालित विभिन्न कार्यक्रमों के लिए जिला स्तरीय नियुक्ति को लेकर शुक्रवार को डीडीसी विशाल सागर की अध्यक्षता में बैठक हुई। झारखंड के सत्रह जिलों में नहीं मिले मरीज, तिहत्तर हजार दो सौ अड़सठ सैंपलों की जांच। राज्य के सत्रह जिलों में शुक्रवार को कोविड के एक भी मरीज नहीं मिले हैं। बता दें, राज्य भर में शुक्रवार को तिहत्तर हजार दो सौ अड़सठ सैंपलों की जांच की गई, जिसमें ग्यारह मरीज मिले हैं। बता दें, राज्य में संक्रमण की दर घटकर जीरो पॉइंट जीरो एक प्रतिशत पर आ गई है। शुक्रवार को सात जिलों में ग्यारह मरीज मिले हैं, जिसमें सर्वाधिक मरीज रांची में मिले हैं।
हजारों आउटसोर्स कर्मियों को नहीं मिली कोरोना की प्रोत्साहन राशि। कोरोना के पहली व दूसरी लहर में जान जोखिम में डालकर रिम्स समेत राज्य के मेडिकल कॉलेजों में काम करने वाले हजारों आउटसोर्स कर्मियों को अभी तक सरकार द्वारा देय प्रोत्साहन राशि का भुगतान नहीं किया गया है। बता दें, पिछले 10 जुलाई को स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिन्हा ने इस बाबत संकल्प जारी किया था। इसमें उन्होंने कोविड अस्पतालों में प्रतिनियुक्त आउटसोर्स कर्मियों को एक माह के मानदेय के समतुल्य प्रोत्साहन राशि देने की स्वीकृति दी थी। राज्य के विकास के लिए सत्ता और विपक्ष को एकजुट होना होगा। स्पीकर। झारखंड विधानसभा के अध्यक्ष रविन्द्रनाथ महतो ने मानसून सत्र के दौरान अपने प्रारंभिक वक्तव्य में कहा कि प्रजातंत्र में संसदीय प्रणाली को सर्वोत्तम स्थान प्राप्त है। इसकी आत्मा विधायिका में ही शामिल होती है। जनता अपने प्रतिनिधियों के माध्यम से सरकार की नीतियों और उसके कार्यक्रमों में अपनी सहभागिता भी निभाती है। उन्होंने कहा कि वर्तमान कोरोना काल के दौरान यद्यपि अपने राज्य को विकासोन्मुखी बनाने के लिए कुछ चुनौतियां भी हैं, जिसका सामना हम सबको मिलजुल कर। झारखंड में वज्रपात से आठ लोगों की गई जान, चार झुलसे। राज्य के विभिन्न जिलों में पिछले 24 घंटे में वज्रपात की अलग अलग घटनाओं में आठ लोगों की मौत हो गई है, जबकि चार लोग झुलस गए हैं। बता दें, मृतकों में गढ़वा, गुमला के दो दो, पलामू, कोडरमा, सिमडेगा और पश्चिमी सिंहभूम के एक एक व्यक्ति शामिल हैं। ठनका से झुलसे लोगों में तीन पश्चिमी सिंहभूम और एक गुमला के घाघरा प्रखंड की छात्रा है। झारखंड आंदोलनकारियों ने निकाला मशाल जुलूस। झारखंड आंदोलनकारी संघर्ष मोर्चा ने शुक्रवार शाम को शहीद स्थल से अल्बर्ट एक्का चौक तक मशाल जुलूस निकाला। जुलूस के माध्यम से आंदोलनकारियों के विशेष सत्र बुलाने, आंदोलनकारी चिन्हितीकरण आयोग का पुनर्गठन करने और शक्ति देने की मांग की गई है। मशाल जुलूस की अध्यक्षता मोर्चा के रांची जिला अध्यक्ष कुमोद कुमार वर्मा ने की। मोर्चा के कार्यकारी अध्यक्ष राजू महतो ने कहा कि झारखंड सरकार आंदोलनकारियों के मामले में चेतना शून्य न बने। धन्यवाद।